आप में से काफ़ी सारे भाई ऐसे होंगे जिन्होंने Facebook Professional Mode को ऑलरेडी ऑन कर दिया होगा, और आप में से काफ़ी भाई ऐसे भी होंगे जिन्हें ये ऑप्शन मिला ही नहीं होगा, और आप में से काफ़ी भाई ऐसे भी होंगे जिन्होंने इस मोड को ऑन करने के बाद दोबारा से ऑफ कर दिया होगा और उनमें ये ऑप्शन ही नहीं आ रहा होगा। तो आखिर ये Facebook Professional Mode है क्या, आखिर ये Facebook हमको क्यों दे रहा है, Facebook Professional Mode के क्या-क्या फायदे हैं, और Facebook Professional Mode अगर ये ऑप्शन आप में नहीं आ रहा है तो इसको कैसे लाएं, अगर इसको आपने एक बार ऑफ कर दिया है और दोबारा से ये ऑप्शन शो नहीं हो रहा है तो इसको दोबारा से इस ऑप्शन को इनेबल कैसे करें। तो इन सब टॉपिक्स के बारे में आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं और इन सब टॉपिक्स, इन सब प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हम आज के इस वीडियो में करेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटा सा निवेदन है कि वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक कंप्लीट देखिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तभी वीडियो को लाइक कीजिएगा, वरना वीडियो को डिसलाइक कर दीजिएगा, क्योंकि मैं जब भी वीडियो बनाता हूं कोई ना कोई आप लोगों के लिए नॉलेज देता हूं। तो वीडियो में छोटा सा रिक्वेस्ट है कि वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सो गाइस, जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि आज से पाँच सात दिन पहले Facebook हम लोगों को नोटिफिकेशन दे रहा था कि Facebook Professional Mode को ऑन कीजिए, ठीक है। तो ये कुछ कुछ क्रिएटर को दे रहा था, कुछ कुछ क्रिएटर में ये ऑप्शन नहीं आ रहा था। तो काफी क्रिएटर ने इस ऑप्शन को इनेबल किया और कुछ कुछ क्रिएटर ऐसे भी थे जिसको इसको इनेबल करने के बाद दोबारा से इसको डिसेबल कर दिया। तो आखिर ये Facebook Professional Mode है क्या? जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि दो हज़ार अठारह तक, दो हज़ार अठारह या उन्नीस के शुरुआती तक एक ऑप्शन था जिसमें आप गूगल क्रोम पे जाके सर्च करते थे how to convert Facebook profile into page, ठीक है। तो वहां से एक ऑप्शन खुल के आ जाता था वेबसाइट, उस पर आप क्लिक करके अपना Facebook का आईडी पासवर्ड देते थे। तो उससे क्या होता था कि आपके profile पेज में बदल दिए जाते थे, जिससे कि आपके जितने भी फ्रेंड्स थे वो ऑलरेडी Followers में कन्वर्ट हो जाते थे। तो क्या हुआ कि दो हज़ार उन्नीस के लास्ट तक Facebook ने ये ऑप्शन हटा दिया, उसको पेज माइग्रेंट बोला जाता था। तो यह जब ये Facebook वाला पेज ऑप्शन हटा दिया तब क्या हुआ कि जब दो हज़ार उन्नीस में लॉकडाउन लगा तो यूट्यूब सोशल मीडिया का काफी क्रेज आ गया, बहुत सारे बड़े-बड़े एडवर्टाइजमेंट जो थे जो, जो, जो कि यूट्यूब से कनेक्ट होने लगे। तो Facebook ने भी वीडियो का ऑप्शन लाया। धीरे-धीरे करते करते उसी प्रकार से Facebook जब profile को, क्योंकि आप लोगों को जानते होंगे कि काफी सारे क्रिएटर ऐसे हैं, बहुत सारे नब्बे परसेंट क्रिएटर ऐसे हैं जो कि Facebook चलाते हैं और वो Facebook पेज नहीं बना के रखते। तो Facebook के पास तो profile ढेर सारा है बट उसके पास पेज नहीं है, तो Facebook profile पर तो मोनेटाइजेशन का कोई ऑप्शन ही नहीं है। तो भाई बड़े-बड़े ब्रांड, बड़े-बड़े क्रिएटर उनसे क्यों कॉन्टेक्ट करेंगे। और Facebook profile का एक और नियम है कि अगर उस पर आप फोटो और वीडियो डालते हो तो वो केवल आपके friends देखेंगे या आपके फाइंड friends देखेंगे। तो भाई Facebook जब वीडियो को वायरल ही नहीं करेगा तो उनसे ब्रांड कैसे कांटेक्ट करेंगे? जब वीडियो पे व्यूज ही नहीं आएगा तो ब्रांड को कांटेक्ट करने से क्या फायदा होगा जब उस पर व्यूज ही नहीं आएगा। तो इसीलिए Facebook जो है कि ये न्यू पेज एक्सपीरियंस के तहत, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, ये Facebook पेज नहीं है, ये professional Dashboard जो है सिर्फ profile पेज है, यानी कि इसको हम क्लासिक पेज बोल सकते हैं, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि जब ये क्लासिक पेज में कन्वर्ट हुआ तो अब इससे क्या होगा कि Facebook धीरे-धीरे जो है इसको एक्सपेरिमेंट कर रहा है, ये profile में बदलेगा, पेज में बदलेगा, profile को पेज में बदलेगा, बट धीरे-धीरे ये छोटा सा एक्सपेरिमेंट कर रहा है। तो इसके तहत क्या होगा कि अब आपके वीडियो के इंगेज वगैरह दिखाएंगे। अगर अब ये professional mode में कन्वर्ट करने के बाद अगर अब आप Facebook पे फोटो डालते हो या वीडियो डालते हो या स्टोरी डालते हो तो Facebook इसको ज़्यादा इंप्रेशन भेजेगा, ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएगा, जिससे ज़्यादा व्यूज आएंगे। और धीरे धीरे इसमें अभी बहुत सारे अपडेट आने बाकी हैं। अब तो अब सवाल आ जाता है कि क्या भैया हमको Facebook प्ले Reels बोनस मिलेगा? तो ये हम कंफर्म नहीं कर सकते हैं। कुछ कुछ क्रिएटर को मैंने देखा है कि वो वीडियो बना दिए हैं कि जी हाँ, अब ये करने के बाद Facebook profile भी Monetize हो जाएगा, प्ले Reels बोनस भी मिलेगा। भैया आपको तो दस दिन पहले ये भी नहीं पता था कि Facebook Professional Mode क्या है, तो आप Facebook के आने वाले स्कीम के बारे में आपको कैसे पता है? तो भाई ये Facebook ने अभी कंफर्म नहीं किया है कि इसी पे, ठीक है, Facebook profile पे ही प्ले Reels बोनस मिलेगा या फिर profile ही Monetize होगा। हमको लगता है मेरे हिसाब से, आप लोग देखिए, मैं जानता हूं कि कुछ लोगों को दिल टूटा होगा, बट मैं जो भी जानकारी दूंगा सही जानकारी दूंगा, बुरा लगे चाहे जो लगे, ठीक है। ये संभावना है, ये सिर्फ संभावना है, Facebook का कंफर्मेशन नहीं है, क्योंकि बड़े-बड़े जितने भी बड़े-बड़े कंट्री है, जैसे यूएसए हो गया, ऑस्ट्रेलिया वगैरह में Facebook प्ले Reels बोनस जो है मिलने के लिए स्टार्ट हो गया है। Facebook play Reels bonus program जो है, जो भी है, जो भी एक्सेप्ट करके नोटिफिकेशन भेज के उन लोगों को मिल रहा है, ठीक है। तो उन लोगों को जब मिल रहा है तो फिर इंडिया में इंस्टाग्राम ने भी लॉन्च कर दिया Reels बोनस प्रोग्राम। अब Reels बनाकर आप पैसे कमा सकते हो। ठीक उसी प्रकार लग ऐसा संभावना बताया जा रहा है, ठीक उसी प्रकार Facebook ने भी ये अपडेट लाकर Facebook Reels प्ले बोनस देगा और इसी profile को मोनेटाइजेशन में कन्वर्ट करके वीडियो पे भी प्रचार चला के वो आपको पैसे देगा। लेकिन कब? जब उसको ब्रांड जो है, जब profile पे ही ज्यादा रीच आएंगे तभी ना ब्रांड उनसे कांटेक्ट करेगा, तभी ना देगा। तो ये सिर्फ Facebook का एक अपडेट है, जो कि आगे इसमें और भी अपडेट होगा और पेज की तरह ऑप्शन आएगा, जिससे कि हम लोगों को वीडियो वायरल वायरल करने में आसानी हो। तो अब बात आ जाता है कि जिनको जिनको ये ऑप्शन नहीं मिला है वो इस ऑप्शन को इनेबल कैसे कर सकते हैं। अगर आपको ये ऑप्शन नहीं मिला है तो मेरे बताए गए इन स्टेप्स को ध्यान से देखिएगा और समझिएगा, आपको भी ये ऑप्शन मिल जाएगा। तो इस स्टेप्स को करने के लिए हम मोबाइल का स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके आपको अच्छे से समझाते हैं। तो यहाँ से मैंने अपने मोबाइल का स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर लिया है। जिनको ये स्टेप जो है नहीं आया है, जिनमें Facebook Professional Mode का ऑप्शन शो नहीं हो रहा है, उन वो इस प्रोसेस को करेंगे, और जो कि एक बार ऑन करने के बाद दोबारा ऑफ कर दिए उनको मैं आगे बताऊंगा। तो यहाँ से सबसे पहले आपको क्या करना है कि अगर Facebook Professional Mode का ऑप्शन आप में नहीं आ रहा है तो यहाँ से सबसे पहले मैंने आपको क्या करना है कि यहाँ से सबसे पहले आपको प्ले स्टोर खोलना है। प्ले स्टोर खोलने के बाद यहाँ से आपको सर्च करना है Facebook, ठीक है। Facebook सर्च करने के बाद यहाँ से आपको सबसे पहले चेक करना है कि ये आपका Facebook बीटा वर्जन अपडेट है या नहीं। अगर ये अपडेट नहीं रहेगा तो सबसे पहले अपडेट करके आप चेक कर लीजिए। अगर फिर भी नहीं आएगा तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि यहाँ से आपको नीचे जाना है, डेवलपर Contact में जाना है। डेवलपर Contact में जाने के बाद यहाँ से देखिएगा कि एक Facebook का आपको मेल आईडी दिख जाएगा। Facebook के मेल आईडी पे, ठीक है, जो कि मैं यहाँ से आपको लिख रहा हूँ, सिंपली पेस्ट कर रहा हूँ, वही चीज आपको भी यहाँ से कॉपी पेस्ट करके सेंड कर देना है। मैं इस वर्ड को डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। अब आप लोग बोलेंगे कि डिस्क्रिप्शन से कॉपी कैसे करेंगे, तो ये डिस्क्रिप्शन से कॉपी नहीं होगा। मेरे वीडियो को लिंक को कॉपी करके अगर आप क्रोम पे पेस्ट करते हैं तो ये डिस्क्रिप्शन वाला वर्ड आप में कॉपी करने का ऑप्शन आ जाएगा।
तो यहाँ से सिंपली सेंड कर दीजिएगा। इसको सेंड करने के बाद आपको अपना Facebook खोल लेना है। Facebook खोलने के बाद यहाँ से आपको profile profile में जाना है। तो देखिए मेरा ऑलरेडी जो है professional mode ऑन है। अगर आपका professional mode ऑन नहीं रहेगा तो सिंपली क्या करना है, यहाँ से एक स्क्रीनशॉट ले लेना है। स्क्रीनशॉट लेने के बाद थोड़ा सा बैक जाना है, ठीक है, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से देखिए यहाँ पे ऑप्शन नहीं शो करेगा, तो यहाँ से भी एक आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है, दो स्क्रीनशॉट ले लेना है। स्क्रीनशॉट लेने के बाद यहाँ से थ्री डॉट पे क्लिक करना है, यहाँ से हेल्प एंड सपोर्ट पे क्लिक करना है और हेल्प से रिपोर्ट ए प्रॉब्लम पे क्लिक करना है। रिपोर्ट ए प्रॉब्लम पे क्लिक करना है यहाँ से, और फिर मोबाइल को सेक करना है। हम्म, देखिए जैसे ही मोबाइल को सेक कीजिएगा आपके सामने रिपोर्ट और प्रॉब्लम वाला जो है ऑप्शन खुल जाएगा। यहाँ से सिंपली आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ से Facebook आपके सामने कुछ वेटिंग लेगा और फिर यहाँ से आपको डोंट इंक्लूडिंग द इमेज पे क्लिक करके यहाँ से आपको कट कर देना और जब मैंने आपको टेक्स्ट लिखने के लिए बताया है सिंपली उस टेक्स्ट को यहाँ से आपको पेस्ट कर देना है और जो दो मैंने स्क्रीनशॉट आपको लेने के लिए कहा था वो दो स्क्रीनशॉट आपको, सॉरी एक स्क्रीनशॉट आपको यहाँ पे लगा देना है। ये स्क्रीनशॉट लगाने के बाद एक ऐड इमेज पे जाना है, फिर यहाँ से लगा देना। इन दोनों स्क्रीनशॉट को लगाने के बाद सिंपली आपको Facebook को सेंड कर देना है। जैसे ही आप इसको सेंड कीजिएगा आपको सात दिन वेट कर लेना है, आपको सात दिन वेट कर लेना है और सात दिनों के बाद या सात दिनों के अंदर चौबीस घंटे में भी हो सकता है, मैक्सिमम मैक्सिमम सात दिन लगेंगे, ये ऑप्शन आप में इनेबल हो जाएगा। तो भैया अब सवाल आ जाता है कि जिनमें ये ऑप्शन Facebook ने ऑलरेडी दे दिया था उनमें ये ऑप्शन अब एक बार बंद करने के बाद दोबारा से ये ऑप्शन शो नहीं हो रहा है। तो जब दोबारा से ऑप्शन शो नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है कि दोबारा से ये ऑप्शन शो नहीं हो रहा है तो अगर अभी अभी आपने ऑफ किया है तो आपको ये 48 घंटे तक वेट कर लेना है, क्योंकि Facebook का ये बीटा वर्जन है तो ये अपडेट कर रहा है तो ये सभी को इनेबल कर देगा। भाई आप इसको इनेबल करो अथवा ना करो, Facebook जब इसको धीरे धीरे सब धीरे धीरे सभी को दे रहा है, जैसे धीरे धीरे जब स्टार्ट हुआ तो बड़े बड़े क्रिएटर को मिला, फिर सभी को मिलने लगा। कुछ कुछ पर्सन ऐसे थे जिनको बिना नोटिफिकेशन के सीधे गेट स्टार्टेड का ऑप्शन आया, उसको इनेबल कर दिया गया। तो भैया थोड़ा सा वेट कर लो, सभी को ये ऑप्शन ऑलरेडी इनेबल कर दिया जाएगा। आप ऑन रखें अथवा ऑफ रखें, सभी को ये ऑप्शन मिल जाएगा, टेंशन लेने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो जाहिर सी बात है वीडियो आपको जरूर से पसंद आएगा। अगर वीडियो में कुछ भी कमी लगता है तो एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिए और इस टॉपिक से रिलेटेड अगर आपको कोई भी समस्या है तो कमेंट कर दीजिए, मैं कमेंट का रिप्लाई जरूर देता हूं। धन्यवाद।